मस्जिदें भरने लगी थीं, दरगाहें भरने लगी थी, मज़ारें भरने लगी थीं। Alauddin Khilji ने बोला कि मैं इनके डर से ऊँट के पीठ के पीछे नहीं छिपने वाला। Hello guys, welcome back to my channel once again. तो दोस्तों, खिलजी सीरीज़ की अगली वीडियो है और आज आपको हम लेकर के आए हैं siri fort. ये जो पीछे मेरे आप दरवाज़ा देख रहे हैं दोस्तों, ये असल में खिलजी फोर्ट siri fort का एंट्री गेट है और पीछे में आप ये मेरी ये रोड देख सकते हैं। यहाँ पे इस तरह की जो है ये आ, पतली सी सड़क है और इसी पतली सी सड़क के बीच में यहाँ पर ये बसा हुआ है siri fort. आज के टाइम में तो ये छोटे में सिमट के रह गया है। तो अब आप यहाँ पर देख सकते हैं दोस्तों, ये है पूरा का पूरा siri fort. यहाँ पे आपको कोई भी किला नहीं दिखेगा, यहाँ पे आपको सिर्फ दिखेगी दीवारें, मोटी मोटी दीवारें जिसे बनाया था Alauddin Khilji ने। Alauddin Khilji के बारे में हम बात करें तो उसने जो है बारह सौ छियानवे से लेकर के तेरह सौ सोलह तक शासन किया था। खिलजी वंश का वो दूसरा सुल्तान था। पहले सुल्तान का इतिहास हमने आपको ऑलरेडी बता रखा है, जलालुद्दीन खिलजी, जिसने बारह सौ नब्बे से लेकर के बारह सौ छियानवे तक शासन किया था। इनके बाद गद्दी पे आए थे अली गुरशस्प यानी Alauddin Khilji, और उन्होंने ही इस पूरे किला को यहाँ बनवाया था मंगोलों से हिंदुस्तान को बचाने के लिए। एक एक चीज़, एक एक ईंट का इतिहास आपको हम बताएंगे। तो आइए आपको हम घुमाते हैं siri fort. तो यहाँ पर जो है ना, आप किसी के साथ यहाँ पे आइएगा क्योंकि यहाँ पर फ़िलहाल बस हम ही लोग हैं, बिल्कुल अकेले हैं और थोड़ा सा सुनसान इलाका भी यहाँ पे है। और मोटी मोटी दीवारें, बड़ी बड़ी दीवारें जो है ना, आप यहाँ पर देख सकते हैं। ये आप दीवारें देख सकते हैं दोस्तों, ये जो दीवारें आप देख रहे हैं अभी, आप इसकी हाइट देख सकते हैं, इसकी चौड़ाई देखिए कितनी चौड़ी ये सब दीवारें हैं। और ऐसा बताया जाता है कि Alauddin Khilji ने इन्हीं सब दीवारों में आठ हज़ार मंगोलों के सर को चिनवा दिया था, यानी कि इस पूरे किले को जो है वो असल में मंगोलों के आठ हज़ार सर के ऊपर बनाया गया है। और अब आप यहाँ पे देख सकते हैं दोस्तों, यहाँ पर एक और स्ट्रक्चर दिख रहा है, लेकिन ये स्ट्रक्चर जो है ये कैसा स्ट्रक्चर है कुछ ख़ास जानकारी नहीं है, लेकिन फ़िलहाल इसकी भी आप चौड़ाई वगैरह देख सकते हैं, काफ़ी ज़्यादा मोटा है। और अंदर में आप देख सकते हैं यहाँ पर भी जो है रबल्स का इस्तेमाल किया गया इसको बनाने के लिए। तो जितने भी मॉन्यूमेंट्स होते थे दोस्तों इस तरह के सारे के सारे में जो है ना रबल्स का ही इस्तेमाल होता था। रबल्स होते थे अंदर से और बाहर से जो है इस तरह के पहाड़ी पत्थर से खूबसूरती के लिए लगा दिया जाता था। अब यहाँ पे आप देख सकते हैं यहाँ पर भी एक मीनार जैसा स्ट्रक्चर दिख रहा है, तो इसके भी कोई ख़ास जानकारी नहीं है कि किसके लिए बनाया गया था। तो दोस्तों Alauddin Khilji के बारे में बात करें ना तो बारह सौ छियानवे से लेकर के तेरह सौ छः तक बताया जाता है कि बहुत ज़्यादा हमला हुआ था। जलालुद्दीन खिलजी के टाइम में जो है बारह सौ नब्बे से बारह सौ छियानवे के टाइम में एक हमला हुआ था बारह सौ बिरानवे में, जो कि मंगोल हार गए थे। और फिर जो है बारह सौ छियानवे संतानवे में हुआ, बहुत हमले हुए, और अंठानवे में हुआ, फिर निन्यानवे में हुआ, तेरह सौ तीन, तेरह सौ पाँच, तेरह सौ छः लगातार लगातार होते रहा। और मंगोल जो है पूरी कोशिश कर रहे थे हिंदुस्तान पे हमला करने के लिए, क्योंकि वो सारी जगह को जो है ना कब्ज़ा कर चुके थे, बस हिंदुस्तान ही बाकी था। तो दोस्तों मंगोलों के बारे में ऐसा कहा जाता है कि मंगोल असल में उनकी जो फ़ौज थी ना, वो समझिए कि बिल्कुल तूफ़ान फ़ौज थी, बिल्कुल ज़लज़ला फ़ौज थी। वो जहाँ भी जाते कुत्ते बिल्लियों तक को नहीं छोड़ते थे। उन्होंने जो है चीन तक को नहीं छोड़ा था और बताया जाता है कि कुल तीन साल में जो है साठ लाख तक को उन लोगों ने मार डाला था। और ये फ़ौज ऐसी थी दोस्तों, बताते हैं बिना लगाम थामे ये घोड़ा घोड़ा दौड़ाते थे, घोड़ा दौड़ता रहता था और ये लोग जो है तीर चलाते रहते थे। और ये पूरा जो कॉम्प्लेक्स है ये कहलाता है Siri Fort का कॉम्प्लेक्स। और यहाँ पे आप देख सकते हैं ये है पूरा Siri Fort का नक्शा। अंदर में आप देख सकते हैं मोहम्मद वाली मस्जिद है, तोहफे वाला गुंबद है, लाल गुंबद है, बाल संग्रहालय है, siri Fort खेल परिसर है और सारी चीज़ें हैं। लेकिन सब कुछ आपको इस कॉम्प्लेक्स में नहीं मिलेगा। यहाँ पे आपको सिर्फ मिलेगी मोहम्मद वाली मस्जिद, जो कि आप देख सकते हैं मेरे दाहिने साइड में है। वहाँ भी आपको हम लेकर के चलेंगे। फ़िलहाल आपको हम बता दें दोस्तों, लाल गुंबद और ये सारी जो चीज़ें हैं वो किसी और एरिया में है, यानी कि Siri Fort जो है ना वो सिर्फ इतने में ही महदूद नहीं था। आज के ज़माने में Siri Fort की जो दीवारें जो हैं वो दिल्ली के कई कई जगह पे फैली हुई हैं। हम लोगों ने वहाँ से इंटर किया है मेन गेट से, और इंटर करते ही आपको लेफ़्ट साइड में सबसे पहले यहाँ पर दिखती है मोहम्मद वाली मस्जिद। ये आप देख सकते हैं कितनी बेहतरीन मस्जिद है, लेकिन अफसोस की बात यह है कि ये मस्जिद जो है बंद रहती है। कभी कभी मौका मिलता है तो ये दरवाज़ा इसका खोला जाता है, लेकिन आम तौर पे ये मस्जिद जो है बंद रहती है। तो यहाँ से आप देख सकते हैं दोस्तों, ये है मस्जिद का मेन हिस्सा, और यहाँ पे आप देख सकते हैं कि मस्जिद की पूरी जानकारी भी यहाँ पर दी हुई है, इस तरह से आप पढ़ सकते हैं। और इस मस्जिद का जो निर्माण है वो असल में लोदी काल में किया गया था। और अब आप देखिए ये है पूरा मस्जिद का परिसर, और एक मस्जिद आपको अंदर में दिख सकती है दोस्तों। तो ये मस्जिद जो कह, कहलाती है मोहम्मद वाली मस्जिद ही ये कहलाती है। तो ये जो मस्जिद है दोस्तों ये असल में बनाया गया था लोधी काल में, और लोधी काल का इतिहास आपको हम अलग से बताएंगे। फ़िलहाल यहाँ पर हमने आपको दिखा दिया, यहाँ पर लिखा हुआ था। फ़िलहाल इस जगह जो है ना घूमने के लिए बहुत ज़बरदस्त ज़बरदस्त चीज़ें हैं दोस्तों। यहाँ से भी अब आपको समझ में आ रहा होगा कि कितनी ज़्यादा मोटी मोटी दीवारें हैं। और पीछे में देखिए थोड़ा सा, पीछे में पूरा खंडरी हो रहा है यहाँ पर, और बिल्कुल झोड़। और यहाँ पर सबसे अच्छी बात दोस्तों कि यहाँ पे आपको मोर वगैरह भी देखने को मिलेंगे। और अब यहाँ से आप देख सकते हैं ये है यहाँ का एक गोल स्ट्रक्चर, और इस तरह से जो है आप इस पे भी चढ़ सकते हैं। तो इसका निर्माण जो है किस लिए करवाया गया था वो मालूम नहीं है, समझ में नहीं आ रहा है, लेकिन ये स्ट्रक्चर जो है ना ये काफ़ी ज़्यादा खूबसूरत लग रहा है यहाँ पे। तो अब यहाँ से बिल्कुल चौड़ा है, बहुत ही चौड़ा, और वाकई में जो है ना किसी अच्छे काम के लिए इसको बनाया गया होगा। लेकिन अफसोस की बात है कि और एक ज़माने में जो है ये एक बहुत ही बड़ी इमारत भी होगी, लेकिन अफसोस की बात है कि आज ये चीज़ जो है इसकी जानकारी हमारे पास नहीं है।
तो वैसे तो दोस्तों मंगोलों ने खिलजी के टाइम में बहुत हमला किया था। Alauddin Khilji के सत्ता में आते ही बारह सौ छियानवे में लगातार लगातार यहाँ पे हमला होते ही जा रहा था। बारह सौ छियानवे में हुआ था, संतानवे में हुआ था, अंठानवे में हुआ था, निन्यानवे में हुआ था। और आज के इस वीडियो में जो है हम आपके साथ डिस्कस करेंगे बैटल ऑफ कीली, जो कि हुआ था बारह सौ निन्यानवे में। इसके पहले battle of Jalandhar, battle of Sindh, बहुत सारी जंगें हुए थे हुई थी जिसमें फतेह हुई थी खिलजियों की। और इन सारे फतेह के बाद भी जो है दोस्तों मंगोल बाज नहीं आए थे, ये एक के बाद एक के बाद एक के बाद दूसरा अटैक जो है करते जा रहे थे। और यही देख करके जो है इस पूरे किले का निर्माण यहाँ पे करवाया गया था। ऐसा नहीं था कि मंगोलों ने जो है ना पहली बार हमला किया था, इसके पहले भी जो है चंगेज़ खान ने हमला किया था, बलबन के टाइम में भी जो है दोस्तों मंगोलों ने हमला किया था। और, और बलबन की सबसे अच्छी बात यह थी कि उसने नॉर्थ वेस्ट फ्रंटियर में जो है ना पूरा वहाँ पे फोर्टिफिकेशन कर दिया था, लेकिन तब भी वो लोग वहाँ से हमला कर रहे थे। और बलबन ही का जो बेटा है वो मंगोलों से लड़ते हुए मारा गया था। और खिलजी के टाइम में तो भरपूर हमला हुआ। और आज हम बताने वाले हैं आपको बारह सौ निन्यानवे में स्पेशली जो कि कहलाता है बैटल ऑफ कीली। एक तरफ थी मंगोल की फ़ौज और एक तरफ थी दिल्ली सल्तनत।